हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 5 नवंबर सन 2020, दिन गुरुवार, कार्तिक महाकृष्ण पक्ष संवत 2077, तिथि आज पंचमी है, नक्षत्र आर्द्रा है, राहु काल डेढ़ से तीन, दिशा शूल दक्षिण दिशा। दीपावली को लेकर के कुछ लोगों के मन में कंफ्यूजन है कि चतुर्दशी और दीपावली एक साथ आ रही हैं क्या? बहुत लोगों को कंफ्यूजन है। तो आइए इस अंक में हम बताते हैं कार्तिक माह में होने वाले तीज त्यौहार और नवंबर में होने वाले तीज त्यौहार, दोनों बातें आप जानें। जैसे कि आप सबको पता ही है, एक नवंबर से कार्तिक माह प्रारंभ हो चुका है। कुछ लोग और कुछ मान्यताओं के हिसाब से इससे पहला जो महीना गया है आश्विन की शुक्ल पक्ष की एकादशी से ही कार्तिक माह प्रारंभ माना जाता है। लेकिन अगर मैं आपको इस पंचांग की बात भी करूं तो एक नवंबर से कार्तिक माह हो चुका है और जो कि 30 तारीख तक, 30 नवंबर तक कार्तिक माह की बेला रहेगी, 30 नवंबर की पूर्णिमा रहेगी। तब तक हमें वो दीपदान का भी संकल्प करना है। आगे बढ़ें, 4 तारीख का जैसे कि करवा चौथ, कल करवा चौथ रहा है, 4 तारीख का करवा चौथ था। और अब अहोई अष्टमी है ना, अहोई अष्टमी कब है? अहोई माता की जो पूजा की जाती है वो 8 तारीख को रहेगी, 8 नवंबर को अहोई अष्टमी मनाई जाएगी। और सप्तमी की जो बेला है सुबह सुबह सात बजकर बत्तीस मिनट तक है, फिर उसके बाद अष्टमी की बेला रहेगी। इसलिए अहोई अष्टमी 8 तारीख की माननीय है, दिन है रविवार 8 नवंबर। इसके बाद एकादशी है, 11 तारीख की एकादशी है, दिन बुधवार, 11 तारीख की एकादशी है, रमा एकादशी का व्रत रहेगा। फिर 12 तारीख को कुछ लोग धनतेरस मनाएंगे, कुछ लोग त्रयोदशी कायदे में जो है वो इस बार 13 तारीख की है, ध्यान रखें। तो धन त्रयोदशी का जो कन्फ्यूज़न है वो मैं अलग से एक विशेषांक बना करके आपको मैं क्लियर कर दूंगा। प्रदोष का जो व्रत रहेगा, जो व्रत रखते हैं वो 13 तारीख का आप रखें, प्रदोष काल का व्रत। अब हम दीपावली पर आते हैं।
छोटी और बड़ी दोनों ही दीपावली ऐसे मान के चलें, वो चौदह नवंबर की मनाई जाएंगी। दिन शनिवार, रूप दीपावली और उस दिन का बाल दिवस भी है। तो ख़ास तौर से जो हम विशेष अपनी दीपावली महादीपावली का पूजन करते हैं, अमावस्या की जो रात्रि है वो हम चौदह तारीख को ही दीपावली का पूजन करेंगे। मेन मुख्य पूजन जो महालक्ष्मी, महासरस्वती, महाकाली का होता है। एक चीज़ इसमें ध्यान और रखें, जो चौदस है वो दिन में शनिवार में दो बजकर के बीस मिनट तक चौदस है। दो बजकर के बीस मिनट के बाद अमावस्या प्रारंभ हो जाएगी। लेकिन पितरों की जिनके यहाँ धोख दी जाती है वो पितरों की धोख पंद्रह तारीख को देना आप सुबह सुबह कितने बजकर दस बजकर के चालीस मिनट से पहले पहले, यानी कि पंद्रह तारीख को दस बजकर के चालीस मिनट तक अमावस्या का योग रहेगा और उसके बाद फिर पड़वा प्रतिपदा लग जाएगी। लेकिन अन्नकूट का जो पर्व है वो पंद्रह तारीख को मनाया जाएगा। भैया दूज जो है वो सोलह तारीख की मनाई जाएगी और दिन क्या है, दिन सोमवार है। इस वीडियो को दोबारा सुन लेना और फिर ये सारे तीज त्यौहार आप लोग नोट कर लेना। उसके बाद लाभ पंचमी का भी बहुत लोग घर में कुछ ना कुछ करते हैं, तो लाभ पंचमी जो है उन्नीस नवंबर की है, दिन है गुरुवार। इसके बाद हम आ जाते हैं एकादशी पर। पच्चीस नवंबर की एकादशी है और ये एकादशी बहुत बड़ी होती है, देव प्रबोधिनी एकादशी है। इसके बाद बहुत लोग ब्याह शादी बहुत चीज़ों का वेट करते हैं, तो देव प्रबोधिनी जो एकादशी है वो 25 नवंबर की है, दिन है बुधवार, आप लोग ध्यान रखें। अब प्रदोष का जो व्रत फिर आता है ये शुक्ल पक्ष का आएगा और ये जो एकादशी है ये भी शुक्ल पक्ष की बताई मैंने आपको। 27 तारीख का प्रदोष का व्रत रहेगा, दिन है शुक्रवार। उसके बाद आ जाते हैं हम चतुर्दशी। चतुर्दशी बारह बजकर के उनचास मिनट पर रहेगी, किस दिन? उनतीस तारीख को। अगर पूर्णिमा का व्रत रखना है, व्रत आप रखते हैं तो व्रत आप रखें उनतीस तारीख को, क्योंकि वो सूर्य उदय के साथ की पूर्णिमा है। और यदि जो हम पूर्णिमा मनाएंगे, जो हम लास्ट में जो दिए वाला कार्य करेंगे वो हम सोमवार को करेंगे, तीस तारीख का रहेगा और तीस तारीख की पूर्णिमा है, लेकिन ये दिन दिन में है, चौदह बज के अट्ठावन मिनट तक है। तो अभी हम अपना पूरा डिसीजन लेंगे कि हम जो संपूर्ण दिए जलाएंगे वो हम उनतीस में रखेंगे या तीस में रखेंगे। वैसे मन तीस में ही है, क्योंकि गुरु नानक जयंती भी है, गुरु नानक जी का आशीर्वाद भी सबको प्राप्त होगा। तो ये मैंने इस महीने के आपको तीस त्यौहार बताए। पूर्णिमा का व्रत चलते चलते फिर बताता हूँ, उनतीस तारीख का आप लोग करें, किसी प्रकार से कोई व्यवधान नहीं है। इस महीने के ये तीस त्यौहार थे। बहुत लोगों का बार बार हमें आता है कि शर्मा जी हर महीने के तीस त्यौहार आप एक एपिसोड में बता दिया करें, हालांकि इसमें तीन चार दिन लेट हो गए, तो आप सारा दोबारा दोबारा सुन करके नोट डाउन कर सकते हैं।
अब दूसरी बात, हम जो दीपदान कर रहे हैं, सवा लाख बत्तियों का संकल्प है। रुई की लंबी बत्ती बनाई जाए, छोटे छोटे मिट्टी के दिए हों या घर का जो तांबे चांदी का कोई भी दिया हो, उसमें जोत लगा करके भगवान विष्णु को घर के मंदिर में, लेकिन आसपास कोई विष्णु जी का मंदिर हो, वहाँ जा कर के प्रज्वलित करेंगे, क्या बात है, बहुत अच्छा लगेगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आप ऐसी व्यवस्था भी कोई बनाएं, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और ये जो आप इस मुहिम का हिस्सा बन रहे हैं, इस संकल्प का हिस्सा बन रहे हैं, तो जो भी इस संकल्प का हिस्सा बन रहा है, समझ लो सवा लाख बत्तियों का वो जला रहा है वो व्यक्ति, उसका वो संकल्प ले रहा है। यानी कि कार्तिक माह में भगवान विष्णु को जो समुदाय, जो संगठन, जो यूनिटी, जो लोग या एक व्यक्ति, एक परिवार, हमारा इंद्राक्षी परिवार पूरा मिलकर के यदि सवा लाख दिए भगवान विष्णु को पूर्णिमा तक अर्पण करता है संध्या के समय, तो ये समझ लें नाना भांति के कष्टों को वो मुक्ति पाता है कष्टों से, नाना भांति के सुख साधन उसके उपस्थित होते हैं, भौतिक और आध्यात्मिक सुख की उसको प्राप्ति होती है। तो ये बहुत बड़ा वो है, ज़रूर करिएगा। और जो व्यक्ति हमसे संकल्प देना चाहते हैं तो हमारा कोई भी कार्यक्रम जो वो देख रहे हैं, नीचे कमेंट्स बॉक्स में लिखें, शर्मा जी मैं यहाँ से बोल रहा हूँ, या जैसे I am from Orissa, I am from Nepal, जहाँ से भी आप हैं कि मैं यहाँ से हूँ और मैं इतने दिए जलाने का संकल्प लेता हूँ या लेती हूँ, तो हम आपका नाम भी लिखते जाएंगे। और अंतिम दिन यानी कि उनतीस में भी कोशिश करेंगे, क्योंकि बड़ा यज्ञ होगा ये, इसलिए मुझे लगता है एक दिन में नहीं पूरा हो पाएगा, दो दिन चलेगा। उनतीस और तीस दोनों ही मान के चलते हैं। उस दिन हम आप सबके नाम से एक विशेष प्रकार का महायज्ञ करेंगे ताकि भगवान विष्णु की सबको कृपा प्राप्त हो। और हमारे ऐसे बहुत साधक हैं, दर्शक हैं जो विदेशों में बहुत दूर दूर से हमें कमेंट्स लिख रहे हैं कि मैं यहाँ से बोल रही हूँ, यहाँ से बोल रहा हूँ, यहाँ मैं रहता हूँ और मैं इतने दिए जलाऊँगा। तो आप सबको मैं बहुत साधुवाद देता हूँ। और सभी के लिए जितने भी हमारे इस कार्यक्रम को देखने वाले साधक हैं, सभी की मनोकामनाएं भगवान हरि की कृपा से पूर्ण हो। बस मैं इतना ही भगवान हरि से आप सबके लिए प्रार्थना करूंगा और करता रहूंगा इस पूरी पूर्णिमा तक, जब तक ये सारा विधान रहेगा। बस आप यूं ही प्रेम से हमारे संग जुड़े रहिएगा। आइए साधकों, समय हो चला है आज की ध्यान साधना का, जुड़ते हैं भगवान श्री हरि से।
ॐ करारविन्दे न पदारविन्दं मुखारविन्दे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। बालामुकुन्दं मनसा स्मरामि। कस्तूरीतिलकं ललाटपटले वक्षस्थले कौस्तुभं नासाग्रे वरमौक्तिकं करतले वेणुकरे कङ्कणं सर्वाङ्गे हरिचन्दनं सुललितं कण्ठे च मुक्तावले गोपास्ति परिवेष्टितो विजयते गोपालचूडामणि। शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगवृद्ध्यानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम्।
कवच बना लें, ध्यान करें, भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाएं। दीपावली तक यंत्रों का निर्माण रहेगा, सूर्य यंत्र, अंबिका यंत्र, सूर्य यंत्र। तो जो साधक अपने लिए इन यंत्रों की प्राप्ति करना चाहते हो वो हमारे संस्थान में संपर्क कर सकते हैं। और जिनके नवरात्र में, नवरात्र से पहले या नवरात्र में जिन्होंने कराए थे, करीब करीब सभी के यंत्र हम लोग भेज चुके हैं और भेजे जा रहे हैं, सभी को मिल जाएंगे। और कैसे कैसे उन यंत्रों की पूजा करनी है वो पूरी बुक उसके साथ हम आपको भेज रहे हैं। व्यक्तिगत रूप से अभी हम दिल्ली में नहीं बैठ रहे हैं, अभी हमने ऑफिस में दिल्ली में व्यक्तिगत मिलना प्रारंभ नहीं किया है। तो आप चाहे देश में रहते हैं, विदेश में रहते हैं, कहीं भी आप रहते हैं, दूर दराज, कहने का भाव, तो आपकी कोई भी जीवन की समस्या है और आप अपनी कुंडली दिखा करके या हाथ की रेखाओं के माध्यम से अपनी उस समस्या का निराकरण चाहते हैं तो आप हमारे संस्थान में दिए गए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। सुबह 10 से शाम 6 के बीच किसी भी समस्या के लिए आप हमसे परामर्श ले सकते हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
भगवान से जुड़ो और भगवान को से जुड़ने का जरिया आपने बताया, बहुत अच्छा लगा, बहुत धन्यवाद। और सनातन धर्म को जिंदा रखने के लिए आप जो प्रयास कर रहे हैं बहुत सराहनीय है। हम लोग को मौका मिला है, हम लोग भाग्यशाली हैं जो आपके करीब आने का हम लोग को मौका मिला है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेन्द्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
विश्वे देवा।